दिल्ली जाते हैं उसमें ट्रेन जो जारी है वो एक ही ट्रेन है जो दिल्ली जाते हैं उसमें सवारी जाद है और डबे बोगी कम है इसलिए उपर बैठते हैं प्राइदाने बैठते हैं रोज उसमें बीच में आपते हैं में दो मेंने में एक्सिजेट हो जाता है लोग चड़ जाते हैं जगड़ा हो जाता है पुलिस वाले उतार देते फिर वो चड़ जाता है हम जल्दी पहुंच रहे हैं मतला हम दो घंटे माँ बेट करना पड़ रहा है सर बहुत सो की नोगरी छूट गई क्योंकि वहार टाइम पर नहीं जा पाते हैं और इसमें डिवारे नहीं कोई बीमारी नहीं नहीं है यह मोजी सरकाई की ना पैसा खर्चा कर रहे है तो यह करोन भाइन के लिए कर रहे हैं पहलाने के लिए मैं इंशेफित ना टो सपनवाले कर रहे हैं ना पीॆ फेशे वाड़ कर रहें ये पबलिक कब तब कर आ Parte है ये coming पुलिक मर्जों कोई दिक्कत नी करो ना आया पबलिक मरीना कोई मतलब नी है लिए ना बस कुर्सी चाहिए और कुछ नी चाहिए इने नवश्कार मैं कमल शर्मा किशोर और आप देख रहे हैं जन के मन की आवाज इस वक्त हमें खेकड़ा के रेलवे स्टेशन पर और यहां हमारे आने का कारण ये है कि जो यहां पर इस्तिती बताई जा रही है वो बड़ी बदहाल है शामली से दिल्ली जाने वाला रूट इस वक्त सुबह के साड़े आठ बजे हैं और कोरोना काल से पहले इस वक्त दिल्ली जाने के लिए यहां पर तीन चार ट्रेन होती थी लेकिन पहली ट्रेन जो दिल्ली जाती है वो आठ बज कर 40 मिनट पर आती है लोग ऐसा बोलते हैं कि एक तो दिल्ली समय पे वो अपने ओफिस नहीं पहुँच पा रहे दूसरे क्योंकि काफी भीड आती है उनका ये मानना है तो आज हम इस्तिती को देखेंगे भापेंगे और आपके सामने रखेंगे और जानेंगे क्या है जन के मन की आवाज तो आईए बात करते हैं हाजी आपका शुम नाम मेरे सुम नाम है जी बिरितन दर कुमार मैं खेकटक रहने वाड़ा हूँ ये बताईए जो बताया जारा क्या परेशानी है आपको ये बताईए इसवार्ट परेशानी है जिस जब से लोग डाउन दो साल से लगया जब से म लिट जाते हैं उसमें जे लेट टेंचे जाते हैं उसमें सवारी जाधा है और डब बोग इस लिए ऊपर बैठते हैं रोज उसमें बीच मारता मीनने में दो मिनने में अग्सिदेंट हो मि देखने वाला नहीं है जो रेलोड भाग से हैं क्योंकि इस वक्तों पहले साथ जतने लिए और हमारे जितने भी मजदूर से नोगरी बची रहे रोजी-रोची परिवार पढ़ जाएगा आप क्या कहोगा जी आप क्या काम करते हैं यह मुझे बताओ क्यों है रेलवे क्यों नहीं मानना उसे तो फायदा है जदा ट्रेन चलाएंगे जदा सवारी जाएगी क्यों नहीं कर रहे वो लोग अब इसके लिए तो परदायत उनका है न क्यों नहीं चलाते आम पब्लिक के तो डिमांड है आपको क्या लगता है अब यह तो पब्लिक डिमांड करेगी तभी जागेगी सरकार विरंदर नाम है विरंदर जी मुझे यह बताईए कि यह सबसे बड़ी समश्या है जो अंदर का माहूल लेदर ट्रेन का भीड़ बार रहता या कैसा है भीड़ बहुत र जाते हो क्या परेशानी हो रही है तो लेडी के लिए कोई डबा है अलग से उसमें भी जैंस लोग चड़ जाते है तो कोई देखने वाला रोकने वाला नहीं है तो आप मुझे यह बता यह चलो यह तो बता दी ऐसा है कि लोग टिकट लेके नहीं चलते कि जास्याद कुछ लोग तर्क देते हैं कि टिकट लोग लेकर नहीं चलते इस वज़े से उनको लगता ही नहीं कितनी भीड है नहीं चलो इसमें सब्सक्राइब नहीं चल रही है प्राइवेट में चले और चले कुछ लोग तर्क दे रहेंगी रेलवे लाइन पर काम चल रहा है इस वज़े से कम रेल चला रहे हैं आपको लगता ऐसा है ऐसा कुछ भी नहीं काम तो पहले भी होते भी आ रहे जी पहले पहले पिछले दिनों दनी जागन में दिया गया था कि गैर उपज़व और खतरना कि अगर तो चलिए यह ती लोगों की राहे आप और मैं आपको बता दूं कि आज हम खेगडा से लोनी तक ट्रेवल करेंगे और देखेंगे अंदर जानेंगे क्या उनकी दिक्कत है हम है खेगडा के रेलवे सेशन पर और हम करेंगे लोनी तक का सफर और जानेंगे और पूछेंगे क्या है लोगों के मन की राहे आपको शुब नाम संजी कुमार यह बताइए क्या कहोगा इसके बारे में मैं तो यह कहना चाहता हूँ कि आजकल जो प्रोब्रम चलिए टेन साम को जाते थी अब सिर्थ जारे ति यह बताइए कुछ लोगों का यह कहना है कि कुछ लोग हो सकता है कि ट्रेक टिकेट लेके नहीं चलते जिससे उनको पता नहीं चलता कि इतने लोग चल आप ऐसा है ठीकट की तक है थोड़ी बहुत तो दिक्कत है लेकिन ही काफे बढ यह अपका नाम यह मेरा नाम है मतलब कको जलदी जाना है कि यहाँ जल्दी पहुंच रहे हैं मतलब कुई अप्रेसान नहीं है कि हम टेम पर नहीं पहुंच रहे हैं वह कर रहे हैं तो जैसे ट्रेन हैं और मैं देख रहा हूं कि आप लोग खड़े हूँ सफर कर रहे हो और अभी तो क्योंकि दिल्ली तक काफी स्टेशन है तो यह स्थिति ऐसी रहती है उसकुछ सुकून दायक सब्सक्राइब खराब होगी इस टीच ट्रेन आकर बढ़ती जाएगी बहुत ज्यादे खराब हो जाती है लोग बाग दूसरे को पर चड़ जाते हैं जैसा रिजाई कद्दे की तरह लग जाती है तो यह उपर दिखाई नहीं देता क्या है खारण इसका पता नहीं जी पर सब्सक्राइब तो टाइम से पहुंचा रहे हो थोड़ा बहुत 10-15 मिट किट दे रही होती है तोड़ा फ्रिक्वेंसी बहुत कम है ट्रेंस की सुर्ट अच्छा मुझे एक बात बताओ जो मैं मैं यह जाना चाहरा हूं कि जो हाईयर अथोर्टी है वो उसको दिखाई तो पता कैसे लेगा उनको या तो उनको बताया जाए निवारा कोई दिखाता है नहीं तो में रीजन तो यह है कुल्दीप सिंग जी भाइसाब थोड़ा साइक बन नीचे को आप किस पर यह रोज ऐसी सफर करते हों तो मजा आने लगा या वैसी दिन चलेंगे परिशानी तो बोल रहे हैं कि कि जैसे किसी से बात करते हैं इस पर विद्यूदिकरंण चल रहा है बिजली का काम चल रहा है ये आपको तरीका लगता है कि ट्रेन कम कम में यहां मगर इसाथ से मैं अभाइसे तो खड़े-ख़डे सफर चलता है क्या करें आकाश क्या करते हो आप कुछ निवाओ ठली करते हैं तो ठली रोज रेल में घूमते हैं कैसे तो भाई कितने का टिकेट लिया तो हमारे भाई देख लो पता है आप की वजह से उनके दस्तावेज नहीं पहुंच लें उनके पाज इसलिए ट्रेन नहीं चला रहे हैं अपना विरोज यह से दर्ज कराना है इस सरकार में वोट दे थी नहीं अच्छा नोट दबाया चलो सही है पर एक मर गोड सा देख लो यह है भाई जो बीना टिकट ट्रेयार करते हैं अब हमेशा ऐसे बीच में सफर करते होगा बैठके ना इधर ना इधर एक्टुल में क्या है बहुत प्रोब्लम है ट्रेन नहीं है कोई बीमार भी है कोई बच्चा है किसी को पेसेंट को लेके जा रहे हैं तो इतनी दिक्कत कि नहीं मुझे यह बताओ क्यों है ऐसा मलब क्या कारण है आप यह आप यह देश के टेक्स बढ़ते हो आप लोड देते हो इलेक्शन आया तो यह कोई मुद्दा नहीं उठाए सबसार सवारी जितनी भी है परिषान नहीं आपनी आपको बतनी उजवाल को बता सकते हैं य सब चलते हैं और टिगड़ भी सब लेते हैं ऐसी कोई बात नहीं है ठीक है लेकिन यह थोड़ा सा कि वह यह चला दें क्या कारण है नहीं चल रही मेरे बहुत भाई बेरोजगार होगे दिक्कत आ रही है लोग नहीं जैसे जाते हैं एक दिन चल जाता है वह लेट जा रहे हो तो सारा जब यह एलक्षन आते हैं तब तो करोना खतम हो जाता है और जब एलक्षन हो जाएं रिजल्ट आजा फिर करोना फिर चलो हो जागा हमें तो लोग ना फिर लग जागा एट्रेन हमारी चल नहीं रही बंद करती साल बर के लिए अब मुस्किल से वह आ रहा बहुत आपका शुबद नाम करें नाम रंशिंगर नाम रंक सग्या च्रसपना तो से टेह से जिए तो तो दोसिट मिल जाएं चिस toad a है अब आप उसके मिलने मुश्किल हो आप से हाँ सारा से आप का क्या करते हो किसी को पढ़ भी रहा है या नहीं पढ़ रहा है यह तो इन सरकार ने बहुत परिशानी तना कर दिया जी जैसे अब अलक्सन होगी है अब यह फिर दो मिन अलक्सन खतम दस मार्च के बाद अलक्सन को जावा के लिए फिर इनका करोन बढ़ जाएगा परिशानी बढ़ जाएगा इनके लिए बहुत दुग्यारी बात है जी नहीं चलिए और आगे बात करते हैं हाई आपका नाम नोशाद है जी नोशाद भाई क्या कहोगे मरेशान हो रहे हो नहीं हो पहुत है जब से लोगडाउन के बाद ट्रेन चली है ट्रेन हमारी लाइन पर कम से कम पहले 20-22 ट्रेन डेली पेसेंजर ती यानि ट्रेन चलती थी हो उसमें अब जो इतनी भीड हो र नोशाद भाई आपने वोट दिया इलेक्शन दिया आपके दिमाग में कहीं यह बात थी या बस खाली वोट वोट के लाग दायरे हैं यह नहीं करते हैं लेकिन कोई सुनने वाला इसमें और जो हैना सोसल मीडिया पर को सुनता निस चीज़ को क्यूं नहीं अगर कर रहे तहीं इतना ना रोजगार है ठीक हैना और जब मुद्ध है महंगाई का भी एक किसानों का मुद्ध है अब यही कहोगे बाई-साँ पर चला चलाते हैं लेल यहां पे पहले 22 से चोबिस ट्रेंट डेली पैसे जड़े होती है आप आज क्या है और ट्रेंगे और विदावट की बात है गोवर्मेंट चाहे तो चैक इन करवा सकती है और ट्रिकट भी लेके चलेंगे पास ही बनेंगे और दूसरे नंबर पर यह ह चार पांच डिबग ट्रेंग आती थी और उसमें भी जवर्दस चेक होती अच्छा अभी बताओ कुछ उम्मीद है चलने की ट्रेंगे गोवर्मेंट जो चाहे सब कर सकते हैं लेकिन करना चाहे तभी तो फिलाल तो कुछ करनी नहीं है चलिए जी और जानते हैं आगे लिकत परेशानी नहीं होते कुछ जादा होती है सर अच्छा जादा होगे सर यही कहते हैं कि रेल पर साथन ट्रेंगे लाइन पर ज्यादा कुछ आपका नाम सुमेश त्यागी क्या का होगे सिच्वेशन के वारे में सर हम योगी जी को चाहते है काफी बदला हुआ है और गुंडागर्दी बिल्कुल खतं हो चुकी गुंडागर्दी तो खतम होगी ट्रें काइसे चल रही है तो डिल्ली बंद हो गई है तो चल जाएगी लेकिन अब एक बात बता हो दिल्ली जाने के लिए सारे स्कूल कोलिज खुल गे हैं होपिस सारे 100 परसेंट पे चल रहे हैं सारी स्थेंट चल दिए सब कुछ को खाली यहीं इसी मी नि बाकी राइन पे अच्छी है एक कंडिशन नहीं सर ना थोड़ा विमारी की बाजीन की कि सेर्कार से सिरु एकी बात हम पूछना चाहते हैं करोना फलाना चाह रही है इ enorme uing किते नीशे चल रही है पूरी दिल्ली में कहीं चल रहे हैं कितनी नहीं नहीं जब करोना भगाना चाह रहे हैं तो ट्रेन क्यों नहीं चला रहे हैं यहां सब यहां भी फैल दिल्ली में भी लेका जाए सरकार क्यों नहीं देखना चाहरी हूं बतादो आप सरकार जानबूच के नहीं देखना चाहरी है है ही नहीं बस इलेक्शन पर या और द्यान है अरे वो त हखिरा थे तो गलब कर दो इतनी फीड है आपस में सट सठ चल रहे हैं और आगे लोनी जाके तो और पूरी हाला चल रहे थी इस ट्रैन में तब बैटके कब गए थे हम इसमें बैटते ही नहीं तक नहीं सीट नहीं कभी नहीं तो इसा जब वोट वोट सरकार नहीं नहीं कॉंग्रेस के टाइम में किसको सीट मिली बताइए मेरी बात चुनों ना जब मोजी सरकार इतना पैसा खर्चा कर रही है तो यह कोरोना भगाने के लिए कर रही है फ़लाने के लिए हमें एक बात का जवाब कोई देदो आप देदो या उसी सरकार देदो अच्छा मुझे एक बात बदाओ जैसे वह चार ट्रेन चला रहे हैं द क्यों नहीं हो गया है एक तो भीड का मुझे निए सरकार का ध्यान स्मुझे कोई ध्यान हैं तो एक बात बदाओ ऐसा क्या गुना होगा कि आप टिकेट नी बढ़ते टेक्स नी देते आप पास है सब पे महिने का पास बनवाते हैं सरकार को तब भी सरबनी आती कि एक दो ट्रेंट चला दें तो यार आप एक बात बदाओ आप इंस्टा चलाते हो इंस्टा चलाते हो पेटर वगरा सब कुछ है तो कभी दिल में नहीं है जुनूम सा कि आज कर देते हैं सिद्धा खटकडा देते हैं रेले मंत्री को बोलेगा इतनी पपलिक हैं कोई भी नहीं बोलेगा एक बंदे से और पर दिकत लिए इसका है जब भी चलेगी अपनापर चलेगी रहा बाइया ये कुछ करके नहीं पहले ना तो आपकी वोट किसे गई तो नोटा दवाया आपने नोटा तो जब आप किसी को वोट नहीं दे रहे इसी यह भी तो सब्सक्राइब करने वह तो यह तो सरकार सही चुनी होती तो क्या बदा ठेंड चल जाती अब लोगाइब चुनता रहा ठी साल की उमर होली कोई भाद है नुए यह तो नास करें यह कुछ नहीं करें तीक इनए चाहिए कुर्षी लेकिन परिशानी नहीं होती इतनी ट्रेंटों की सब पर क्या करें मन में संतोज बन गया संतोशी होगे तो यह थे हमने ट्रेवल किया खेकड़ा से लोनी तक का मन तो बहुत हैं लेकिन जितने भी लोग हैं सब पर तक का देन जितने था लोग हैं सबस्क्राइब द्बाइस는데요 यह था हमारा आज का कारिगरम जन के मन की आवाज खेकड़ा से हम चले और हमने लोनी तक का सफर किया और आप देख सकते हैं कि ट्रेन में इस वक्त कितनी भीड है दरसल दिल्ली जाने के लिए इस वक्त समय हुआ है सवा नो यह ट्रेन लगबग सवा दस के करीब दिल्ली पहुँचने का इसका टाइम है तो लोग ओफिस आप सोच सकते हैं कि किस टाइम पहुच रहे होंगे यह एक की समश्या नहीं है रोज उनकी समश्या है रोज इससे रूबरू होते हैं तो मेरे सहयोगी अखिलेश कोशि और शादाब खान के साथ यह एपिसोड हम आपके लिए लेके आए जन के मन की आवाज परेशानी आप देख सकते हैं यही कारण था कि हमने आज यह एपिसोड बनाया अगे अपना ख्याल लखिए और देखते रहिए जन के मन की आवाज